फैमिली, मैं डायरेक्ट आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ, आपको क्या लगता है जो एक्सचेंजेस हैं, जो crypto exchanges हैं, सेंट्रलाइज्ड crypto exchanges, क्या ये आगे जाके बंद हो जाएंगे? क्या इनका फ्यूचर है या नहीं है? तो बात करने वाले हैं इस मुद्दे के ऊपर। बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ। मेक श्योर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल के साथ नहीं जुड़े तो जुड़ जाना। तो सबसे पहली अपडेट ये है कि पैट्रिक हेलमैन जो कि चीफ स्ट्रेटेजिक ऑफिसर हैं, इनका कहना है जितने भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज हैं, फिर चाहे वो वजीरेक्स है, सन क्रिप्टो है, बाइनेंस है, दुनिया के जितने भी हैं मेरे भाई Crypto Market में, इनका मानना ये है कि ये सारे के सारे ख़त्म हो जाएंगे। इनकी दलीलें हम देखेंगे, साथ ही साथ हम अपना डिस्कस करेंगे कि क्या ऐसा पॉसिबल है या नहीं है। ठीक है, तो इन्होंने कहा है कि जो मैंने आपको बताया कि भैया ये जितने भी आपके crypto exchange है ख़त्म हो सकते हैं, because आने वाला जो टाइम है वो कम्प्लीटली डिसेंट्रलाइज्ड होने वाला है। जो क्रिप्टो इन्वेस्टिंग है वो डिसेंट्रलाइज होने वाली है। और ये बयान क्यों आया, आप सभी को पता है मेरे भाई, एफ टी एक्स का क्रैश आया, उसके बाद जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने काफ़ी अपना मनी जो लूज़ करा है, क्रिप्टो की जो गुडविल है वो लगातार गिरती जा रही है। अब इन्वेस्टर्स को कुछ ऐसा चाहिए जहाँ पर वो सेफली, कम से कम ये तो उन्हें एक भरोसा होना चाहिए कि भैया जहाँ से हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो ही प्लेटफॉर्म आपका सेफ हो, जस्ट लाइक एफ टी एक्स की तरह उनके साथ ना हो। तो ये मानना है मेरे भाई पैट्रिक हेलमैन का। अब इसके ऊपर थोड़ा सा बात कर लेते हैं, और बात देखो सही भी है और बात थोड़ी सी गलत भी है। ठीक है, मुझे लगता है गलत भी है और सही भी है। सही क्या है, जितने भी आपके crypto exchanges हैं भाई, बहुत गलत है कि वो अपना प्रूफ ऑफ रिजर्व नहीं दिखा रहे। जितने भी crypto exchanges हैं, बहुत ही गलत है कि वो लोग अपने जो इन्वेस्टर्स हैं, अपने जो यूज़र्स हैं, उनसे छुप, कुछ ना कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि नहीं करना चाहिए। अच्छा, एफ टी एक्स का जो क्रैश आया उससे पहले हमने देखा लूना क्रैश, फिर एफ टी एक्स क्रैश आ गया। दो बड़े प्रोजेक्ट, जो दो बड़े प्लेयर्स थे Crypto Market के, वो एक साथ गिर गए, तो लोगों का विश्वास ऑटोमेटिक कम हो गया। अब इसमें सही ये है मेरे भाई, क्योंकि आने वाला जो टाइम है वेब थ्री, मेटावर्स, ये डिसेंट्रलाइज्ड है, कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज्ड है, बिल्कुल बात सही है। लेकिन मुझे क्या लगता है, अगर मैं आपको पर्सनली बताऊं मेरे भाई, मेरे हिसाब से जो crypto exchanges है ना अभी, ये आपके ना डेवलप होंगे, डेवलप होंगे इन सेंस ऑफ लाइक ये अपना प्रूफ ऑफ रिजर्व दिखाने लग जाएंगे, है ना। ये जो है थोड़ा सा ना अभी क्या है, ये अपने जो यूज़र्स हैं उनसे बहुत कुछ छुपाने की कोशिश करते हैं, बहुत कुछ छुपाने की कोशिश करते हैं। आने वाले टाइम में जो ये छुपाना है ये थोड़ा कम होगा, और कह सकते हो कि ये जो ट्रांसपेरेंसी है ये थोड़ी सी बढ़ेगी तो क्रिप्टो exchanges मेरे हिसाब से सर्वाइव कर जाएंगे। हाँ, डिसेंट्रलाइज्ड होने वाला है सब कुछ, डिसेंट्रलाइज क्रिप्टो ही डिसेंट्रलाइज्ड है तो सब कुछ डिसेंट्रलाइज होने वाला है। हम उसकी तरफ भी बढ़ेंगे, सेंट्रलाइज्ड भी हम देखेंगे, डिसेंट्रलाइज भी हम देखेंगे आने वाले टाइम में, और देख भी रहे हैं। मेटामास्क आप देख लो, ट्रस्ट वॉलेट आप देख लो कितना बढ़ गया है थोड़े दिनों में। तो ये चीज़ें हैं, मुझे लगता है कि कंप्लीटली ख़त्म तो नहीं होंगे, लेकिन हाँ कुछ ऐसे प्लेयर्स जो कि मार्केट में अपना आपको फेक दिखाते हैं, जो फेक हैं, जो अपना आपको लेजिट दिखाते हैं मेरे भाई, वो ज़रूर मार्केट से ख़त्म हो सकते हैं। तो मेक श्योर कि जितने भी आपके छोटे मोटे exchanges हैं उनके ऊपर तो अपना इन्वेस्टमेंट बिल्कुल ना रखें, और अगर आपको इन्वेस्टमेंट भी रखना है मेरे भाई Crypto Market में तो डिवाइड करके रखें, कुछ डेप्स पे रखें, डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज के ऊपर रखें, कुछ रखें भैया exchanges के ऊपर, ठीक है। अब नेक्स्ट अपडेट की तरफ यहाँ पर बढ़ते हैं कि जितने भी आपके ऑल्ट कॉइन्स हैं, ठीक है, जितने भी ऑल्ट कॉइन्स आपके, ये हो सकता है कि कुछ टाइम बाद, कुछ टाइम बाद आपको डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से भी बाय करने की अपॉर्चुनिटी आपको मिल जाए। ये चीज़ हो रही है मेरे भाई, ऐसा नहीं है ये पहली बार है। मैं आपको बता दूं तीन ऑल्ट कॉइन है, H F T, Osmo, Q K C, ठीक है, ये तीन ऑल्ट कॉइन है जिनको आप आज भी डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड से डायरेक्ट बाय कर सकते हैं। तो आने वाले टाइम में हो सकता है मेरे भाई कि exchanges का थोड़ा सा जो काम है वो थोड़ा कम हो जाए, क्योंकि ये जो डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, ये सीधा थर्ड पार्टी, एक थर्ड पार्टी की तरह एक बाइंग सेलिंग प्लेटफॉर्म बन जाए क्रिप्टो के लिए, ठीक है, ये भी हो सकता है। बाकी अगर आप एक चीज़ देखो मेरे भाई, जब से मार्केट में क्रैश आया है तो बहुत सारे exchanges तो ऐसे हैं, बंद होने की बात कर रहे हैं हम, बहुत सारे exchanges तो हमारे ऐसे हैं मेरे भाई जिनकी ट्रेडिंग फीस भी नहीं निकलती, जिनकी जो रनिंग कॉस्ट है, ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो भी नहीं निकल पा रही। लाइक बहुत सारे देख लो मेरे भाई, क्योंकि वॉल्यूम गिर गई है, बाइंग सेलिंग की वो नहीं है, तो इससे थोड़ा लगता तो है कि यार हाँ कुछ दिक्कत है, लेकिन बुल मार्केट में मेरे हिसाब से ये सही हो जाएंगी। अगर आप एनएफटी में मेरे भाई ट्रेडिंग करते हो तो आपके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट है। रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो आप सभी को पता है एक बहुत बड़ी ये फुटबॉलर है, इनके खुद के एनएफटीज आने लग गए हैं मार्केट के अंदर अब, है ना। अब क्या हो रहा है, एक ट्विटर अकाउंट है जिसके ऊपर लगभग तीस हज़ार फॉलोअर्स हैं, वो ट्विटर अकाउंट मेरे भाई स्कैम कर रहा है। स्कैम किस तरह से कर रहा है, वो एक फेक अकाउंट है जो कि फेक एनएफटी सेल कर रहा है मार्केट के अंदर। तो अगर आप Crypto Market के अंदर एनएफटी में काम करते हो तो लेजिट तरीके से ही एनएफटी बाय करें, अदरवाइज आपके साथ ये स्कैम हो सकता है। लास्ट अपडेट आपकी रशिया की तरफ से है। तो आप सभी को पता है मेरे भाई कि रशिया जो है वो क्रिप्टो को लेकर काफ़ी पॉजिटिव हो रहा है। अभी कल का एक बयान है वहाँ के एक लीडर का कि 2023 में शायद ये कुछ ऐसे लॉ लेके आए रशिया के अंदर जिसमें कि क्रिप्टो को ये एक्सेप्ट कर ले। अब एक और बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि जो रशिया है वो इंटरनेशनल पेमेंट जो है वो क्रिप्टो के थ्रू करने वाली है, क्योंकि रशिया के हिसाब से जो आपके नेशनल पेमेंट है वो तो आपके आराम से हो जाती है, लेकिन इंटरनेशनल पेमेंट में कहीं ना कहीं दिक्कत आती है, कहीं अटक जाती है पेमेंट, ठीक है। कई बार क्या है जिसको भेजनी है कुछ मतलब उन्नीस बीस होता रहता है, तो इस चीज़ के लिए जो cryptocurrency है रशिया के हिसाब से सबसे बेस्ट एक मीडियम बन सकता है फॉर दी पेमेंट. तो गाइस ये सारी अपडेट है, बाकी बताइएगा मुझे कि क्या क्रिप्टो exchanges के साथ ऐसा हो सकता है जैसे कि मैं, अ, जैसे कि मैंने आपको अपडेट दी है, ठीक है। सब कुछ मुझे बताने की कोशिश करिएगा, आपकी राय बहुत इंपॉर्टेंट है। गाइस मैं आपका कमेंट बॉक्स में वेट करूंगा, क्रिप्टो जिंदाबाद ज़रूर लिखें। Thank you so much, bye, take care and be safe. Cryptocurrency जिंदाबाद, Crypto Market जिंदाबाद, क्रिप्टो इन्वेस्टर जिंदाबाद।